मंच पर उपस्तित, पूर सांसद और इस छेत के बभारी, समानिय कुपाद सिंगाजी, अरे पद्दावची को मैं माला परागा, शेकावच साथ, हमारे विदायक सुक्राम बिष्टोई जी, पूर विदायक कौमदिफ कुमावच जी, हाजी कयूम साथ, साचें सांकला जी, ब्लॉक अद्दक्ष मौद है, माट साथ, हमारे छेत के सभी नेतागन, और आज मेरे सामने मौजूद माताएं, भेने, नौजवान दोस्तों, आदरने बुज़ूर्गों, सातियों, आज 16 तारीक है, आज गंदंद्र दिवस है, मैं आप सब लोगों को, प्रदेशवासियों को, देशवासियों को, इस गंदंद्र दिवस की बहुत-बहुत हार्दिक बढ़ाई देता हूँ, शुब कामना देता हूँ, आज का दिन, इस देश के लिए, एक पर्व है, कि हर जाती बिरादरी धर्म समधाय का एक राष्ट्री पर्व है, हमारे देश में जो समिधान आज लागो हुआ है, इस देश की स्थापना उस समिधान के उपर हुई थी, उस समिधान की मूल भावना को आगे बढ़ाने के जिम्मेदारी हम सब लोगों की है, और लोग सबाद छेतर से आप लोगों को अपना सांसुच चुनना है, सवर्गिये सामधार जाट साप का देहान दुआ, पगवान उनको, उनकी आत्वा को शांती दे, लेकिन समय किसी के लिए रुखता नहीं है, और उप चुनाब तो होना था और हो रा है, 29 तारिक को कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से हम सबने मिलकर रगू शर्मा जी को अपना उम्मीदवर बनाया है, भारती जनता पार्टी ने स्वर्गिये सामधालाल जी के सुपत्र राम सुरुख जी को अपना उम्मीदवर बनाया है, अब ये दोनों उम्मीदवर हमारे सामने है, सवाल ये नहीं ह कि 10 महीने के लिए 11 महीने के लिए 12 महीने के लिए कौन डिली में लोकसवा किस पर जाएगा सवाल यह है कि दोनों पार्टी में से किस नेता को, किस उम्मीदवार को, किस नेत्वित को, किस सोच को आप लोग बेतर समझते हो ये चुनाव राजिस्थान के आने वाली राजनीती को दिशा देगा ये चुनाव पुरा कुस्तान देख रहा है, पुरा मुल्क देख रहा है कि देव माली के लोग, मसूदा के लोग, अजमेर के लोग किस पार्टी को आशिरवाद देते हैं मैं आज आपके बीच में सारे काम छोड़कर आज मुझे पागी तेसिल की दोरे पर जा रहा था तो मैंने रगुजी को का मैंने का पंडी जी आप चालू करो कारेकरम मैं देव मालिक डोग देके आता हूँ सब लोगों से राम राम करनोंगा मैं पिछली बार कारेकर में आने इस देकात हूँ साथियों देवदवार की हमेशना हम पर प्रिपा रही है बहुत आशिरवाद दिया है आज मंदिर में भूल माला चड़ाई पालेट साथ की मूर्ती पर बाला चड़ाई है और आप लोगों से आगरे करने के लिए आजिर हूआ हूँ चार साल से कॉंग्रेस पार्टी ने मुझे धक्ष बराया हूँ है और लगतार चार साल से आपकी किसानों की गरीबों की मैलाओं की हर समस्या से जूटने के लिए सरकार को ललकारने का काम हूँने किया है और आज में मौक आया है जब सरकार हमको ललकार रही है ये चुनाव बीजेपी नहीं लड़ रही ये चुनाव गांशुरूप लामा जी नहीं लड़ रही ये चुनाव इस परदेश की तानाशाई सरकार लड़ रही है यहांकि मुखमंती लड़ रही है यहांकि मंत्री लड़ रहे है और हमको ललकार रहे है आज मैं आप सबसे निविदन करने के लिए आया हूँ आपने पांच साल सेवा का मौका दिया मसूदा अजमेर के लोगों ने अशिरवार दिया आपके बिच में ने काम किया है लेकिन आज मैं आप लोगों से आपका वोट मांगने के लिए आया हूँ और आपको सचेत करने क के लिए आया हूँ वोट एक बटन का नहीं है वोट आपके जो मान सम्मान प्यार मोहबत हम लोगों के लिए है उसका प्रतीक है जो रिष्टा कायम हुआ इस जश्कों से सालों से एक दूसरे के लिए उसको आज इजार करने का मौका मिलेगा मुझे बताया कि सम्मान ने मुखमद्री महधिया भी यहाँ पर डोड़ देने आई थी अच्छी बात है चुनाव के समय ही सही कम से कम आप लोगों को याद तो किया आपके बीच हाजे होई है और मुझे लगता है कि हर कोई वक्ति जो यहाँ पर सर जुकाता है उसको आशिर दूर रहे उनको टेंशन नहीं हो उनका परिवार फले फुले उनको लक्ष्मी का आश्रवाद मिले लेकिन मैं बड़ी विनमता से बोलना चाहता हूं थाको वोट कौना मेरे वोट को वहीं पड़ेगा आज पूरे जिले में अलवर में माडल गड़ में आप लोगों की असीम कृपा से जबरदस्त आनी कॉंग्रेस पार्टी की चल रही है और मैं तो बोलते हुए बड़े बड़ा फकर होता है यहां बड़े बड़े मोटे मोटे मंत्री घूम रहे हैं मोटे मोटे मंत्री जानदार मुख मंत्री खंबा गाड़ना चाह रही है लेकि जब आनी चाहती है तो बड़े बड़े खंबे उखड़ जाते हैं कोई किसी के रूपने में नहीं आता अब ये जिम्मेदार याप के उपर है 29 तारे को बहुत कोशिश होगी मैं तो भई अख़़ता रहता हूँ मैं कभी केकड़ी में कभी नसीरवाद में कभी दूदू में कभी पुशकर में अख़़ता हूँ कि फला मंत्री दौरे कर रहे हैं फला मंत्री ने जोली पहलाई है हला मंत्री बोड़ते हैं साब समाज की बात है सचिन पालिक चुनाव नहीं लड़ रहे हैं तो हमको बोड़ दे हैं तो उनसे पूछना तुम चुनाव लड़ हो क्या है वो भी नहीं लड़ रहे हैं वो बहुत अदमी जो जो भी दो-पांच बंत्री यहां पर आये होंगे सांचत में धायक भी आये होंगे वो बापने नौकरी कर रहे हैं उनकी नौकरी है कि जैपूर में मारानी टिकने नहीं देती है जैपूर जाती है तो लाठी मार के लोदी भाप पसुदा जाओ देमाली जाओ वोड लाओ यहाँ पे आते हैं तो जैपूर कपड़े भाड़ती है बिजली नहीं पानी नहीं आत्मत्या और किसान कर रहे है मैला का शोषण हो रहा है बीज पूरे परदेश में महंगाई की मार है पूरे राजस्थान में आज रोजगार कहीं नहीं मिल रहा अभी कॉंग्रेस के राज में साड़े तीन सो रुपे का गैस का सिलिंडर था कि नहीं था आज कितने का गैस का सिलिंडर है साड़े साथ साथ उसका जवाब देने कोई मुख मंत्री मंत्री नहीं चाहते है असी किसान कर्ज के बोज में दबके मर गए उनके परिजनों के आसो पोचने कोई गया मुखमंद्री गया एक ही काम है जैपुन में बैठ कर बजरी के ठेके शराब के ठेके खानों के ठेके बाकी कोई जीओ या मरो कोई मतलब नहीं है रोज अपरन हो रहे है हत्या हो रहे है बलातार हो रहा है और मैं मुझे अचम्मा इस बात का है कि जो महिला इतने सालों मुखमंद्री रहींस परदेश की क्या मूले की हाँ पर समाच से वोट मागने आती है फलाने की भवू फलाने की सास फलाने की देवरानी फलाने की जेठानी फलाने की भावी बोटों का टोटा पड़ गया लाखों बोटों से जितने की कॉंग्रेस पार्टी साथियों चक्तिश कों के लोग कोई भी एक जाती विरादरी कोई चुनाम ने जी सकती चाहे सरपन शीका हो चाहे लोग सवाका हो और कौंगरेस ऐसी पार्टी है जो महिनत करों को अगलों को पिछणों को आदिवासियों को गरीबों को अल्चब को सबकू समान समान दिया है और यह वो पार्टी है जो लोगों में जहर गोर कर दुश्मनिंटी पैदा करती है। पानी मांगते हैं को दोली चालाती है। आरीकशन मांगते हैं को दोली चालाती है। बात करते हैं तो पुलिस की स Balkाटी है। आज फॉनका caliber कर गर रहे हैं। नोटेस दे रही है, ठाने में बुला रही है, दबाव दे रही है, लालस दे रही है, सार्या ठारा लाग मत आता है, इस अज में लोकसमा छेतर के हैं, किस किस को जेल में बंद करोगे आप, किस किस के ट्रांसफर करोगे, कितनों को खरीदोगे, कितनों पर लागिया चलाओग ये होने वाला नहीं है अज में लोगसवा का चुनाव इस बार जो होगा वो सच और जूट के लड़ाई होगी दवन करने वाले और संगस करने वाले के बीच में लड़ाई होगी और ये लड़ाई आपके भरो से पे हम लड़ रहे हैं आज मैं विशेश रूप से आपके बीच पे आगरे करने के लिए आया हूँ, मेरी बात को गौर से सुनना, कान खोल के सुनना, चार साल दो संगर्स हमने आपने किया है किसालों वरीबों के लिए, आज वर कसोटी का समय है, 39 तारीक को एक एक वोट हाथ के पंजे पे देना प पर दो नहीं, आता है बेने डरेंगे तो नहीं, लालत में तो कोई नहीं आएगा, और आप लोगों को तुस्रोफ एक छोटा सा काम करना है, 39 तारीक की सुबह सुबह नत्य तारीक को तुला चाकी छोड़के सुबह सुबह छोटा सा बटन लवाना है, बस, बाकी पूरी मैं खिनूगा आपकी जब चित्ता खोड़का, अब बहुत उम्मीद हम लोगों को है, आप लोगों से, किसानवर्क के लोगों से, नौजवानों से, महिलाओं से, बुदर्गों से, आठों विदांसवाद छेट में चुनाव हो रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि सबसे ज मेरे अगरे को अगरे आपस्मिकार करते हो, तो जितने भी खड़े बैठे हो, दोनों हाथ खड़े करका अगरे को विश्वास दलाओ कि सारी बर कॉमनिस पार्टी को करने बादे है, आप शातियों सुनो, मैं कल पचार का आखरी दिन है, कल अजमेद में रोडशो करेंगे, हम भी करेंगे, महारानी भी करेंगे, महारानी भी करेंगे, पुरी सरकार लगेगी, मंत्री में लगेंगे, लेकिन हमारे विक्षा वाला, ठेली वाला, छोटा किसान, मजदूर, हमारे साथ कंदे से गनाम बदा कर चलेंगे, और बड़ी-बड़ी मोटी-मोटी कारी वाले म अपास के साथ आएंगे। अब हार और जीत किसकी होगी तो परवता परमिश्र तह करेगा। लेकिन आज धोग देने के बाद देवड़्बार में हादी देने के बाद आप सब लोगों का आश्रुदा देने के बाद, मेरा मन ये कहता है कि लाखों वोटों से यहां कॉंग्रेस पार्टी जीत कर जाएगी मेरे आज मेरे आज 39 पंचादों के दोरे फाकित थे सिल के दुदू में मैं वाँ जा रहा हूं लेकिन जाने से पहले मैं आप लोगों के मूझ से वो जैकारा सुनना चाहता हूं ताकि मेरे कलीजर ठंड़क पड़ जाए तोंग्रेस पार्टी ये नारा तो मसूदा दिली पहुंचा अज मेरे कैसे पहुंचेगा तोंग्रेस पार्टी अब एक नारा लगाना है माता भाहरों पूरा गले की नस भाड़ के बोलना है जेप उत्तर को सुन्दा जी को पड़ना चीज़ सुनाई ठीक है क्लोग्रेस पार्टी आप आप तम्याद राम जाम साथ